जून 2015 में एक पुस्तक रिलीज हुई थी। दिल्ली विधानसभा और लोकसभा के पूर्व सचिव थे श्री एस.के. शर्मा जी, दिल्ली सरकार की शक्तियाँ और सीमाएं। उस पुस्तक में ये जिक्र था कि जो दिल्ली सरकार ने ये <clears throat> अपने 21 विधायकों को पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी पोस्ट पर नियुक्त किया है, ये नियुक्ति अवैध है, असंवैधानिक है। अगर इनको चैलेंज किया जाता है तो ये रद्द हो सकते हैं, इनकी सदस्यता रद्द हो सकती है। देखिए, एक सीधा सा प्रोसीजर, आप किसी भी को भी अपॉइंटमेंट करते हैं तो पहले उसका नियम प्रोसीजर बनाते हैं। ऐसा नहीं कि आप पहले उसको गैर कानूनी तरीके से अपॉइंट कर दें, उसको सुविधाएं देना स्टार्ट कर दें, उसके बाद में कानून बनाएं। इन्होंने उल्टा प्रोसीजर स्टार्ट। अधिवक्ता होने के नाते एक संविधान का विद्यार्थी था, मुझे लगा कि ये कुछ नियुक्तियाँ गलत हुई हैं, इसलिए मैंने इसको चैलेंज करने का निर्णय लिया। सबसे पहले भारतीय जनता पार्टी ने लगभग 1996 में शुरू की। पहले भारतीय जनता पार्टी ने पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी की नियुक्ति की, कांग्रेस से बातचीत करके, सेटिंग करके कह सकते हैं। फिर जब कांग्रेस की सरकार आई, दिल्ली में 15 साल सरकार रही, तो कांग्रेस ने बीजेपी से सेटिंग करके अपने पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी अपॉइंट करते रहे। कभी पहले एक किए, फिर दो किए, फिर तीन किए। जब आम आदमी पार्टी ने पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी अपॉइंट किए तो ना तो बीजेपी ने विरोध किया, ना कांग्रेस ने विरोध किया। उनको ये चांस लगा कि भाई आज इन्होंने अपॉइंट किया, कल को हमारी सरकार आएगी तो हम भी अपॉइंट करेंगे। तो इन तीनों ने किसी ने विरोध नहीं। उन राज्यों में जो भी नियुक्तियाँ हुई हैं, पहले उन्होंने कानून बनाया है और उन ऑफिस ऑफ प्रॉफिट के परव्यू से बाहर रखा है उन संसदीय सचिवों के पदों को। दिल्ली में क्या हुआ, दिल्ली एक राज्य नहीं है, केंद्र शासित प्रदेश है और यहाँ पर आपको कोई भी नियुक्ति करनी है, अगर चपरासी भी नियुक्त करना है, कोई भी जरा सा नोटिफिकेशन भी निकालना है, तो आपको पहले राष्ट्रपति जी से अप्रूवल लेना पड़ता है वाया LG। वो प्रक्रिया का पालन यहाँ पर नहीं किया गया। आपने पहले नियुक्तियाँ 13 मार्च 2015 को कर दी। 19 जून को जब मैंने राष्ट्रपति जी के यहाँ चैलेंज किया तो आप जल्दबाजी में 23 जून को विधानसभा में बिल लाते हैं और बिना LG से अप्रूवल लिए, बिना राष्ट्रपति जी से अप्रूवल लिए, बिना कैबिनेट की मीटिंग मिलाए आप अपनी गलती को छिपाने का प्रयास करते हैं। इसलिए ये नियुक्तियाँ गलत थी, इसलिए ये जो इनकी सदस्यता है ये रद्द हुई है। बाकी राज्यों में इस तरह की कोई अवैध रूप से नियुक्ति ने जो दिल्ली सरकार की चीफ सेक्रेटरी ने हलफनामा दायर किया चुनाव आयोग में, उस पर उन्होंने बताया कि इनको विधानसभा में 21 कमरे अलॉट किए गए, 11 लाख रुपए दिल्ली विधानसभा में इन MLAs के ऊपर खर्च किए गए, 4 लाख रुपए दिल्ली सचिवालय में खर्च किए गए इनको केबिन्स बनाने में, चैम्बर्स बनाने में, 15,000 रुपये एक MLA को किसी कॉन्फ्रेंस में गए थे एज ए पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी, उसको वहाँ पर उनको दिया गया। और सबसे मुख्य बात कि ये कैसे मंत्री के रूप में काम कर रहे थे, फाइल्स देख रहे थे, कई कंपनीज को इन्होंने as a parliamentary secretary tender दिए, कॉन्ट्रैक्ट। संवैधानिक व्यवस्था है कि दिल्ली में 7 ही मंत्री रह सकते हैं, 10% मंत्री रह सकते हैं। पद और गोपनीयता की शपथ मंत्री लेता है, ना कि विधायक लेता है। फाइलों को इंस्पेक्ट करने का अधिकार, मंत्रालय में बैठने का अधिकार विधायकों को नहीं होता, सिर्फ मंत्रियों को होता है। तो ये एक तो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट होता है, जो आप लेजिस्लेचर के पार्ट थे, आप गवर्नमेंट के पार्ट हो गए, तो ये सीधा सीधा कॉन्स्टिट्यूशन वायलेट हो रहा था। इसलिए ऑफिस ऑफ प्रॉफिट का प्रोविजन इसलिए किया गया है कि जो सदस्य जो विधायिका के पार्ट होते हैं, लेजिस्लेचर के पार्ट होते हैं, वो उनकी जिम्मेदारी होती है जनता के सवालों को विधायिका में, असेंबलीज में, पार्लियामेंट में उठाने की।
और ये प्रोविज़न किया गया है कि इतने परसेंट ही लोग, 15% बड़े राज्यों में और 10% छोटे राज्यों में ही वो मंत्रिपरिषद का पार्ट बनेंगे, ताकि जो बाकी लोग हैं वो जनता के इशूज को वहाँ पर उठा सकें। अगर सारे लोगों को ही सरकार का पार्ट बना दिया जाएगा, एग्जीक्यूटिव का पार्ट बना दिया जाएगा, तो वो जनता के प्रति न्याय नहीं कर पाएंगे। तो ये जो विधायिका और कार्यपालिका के बीच में जो बड़ी थिन लाइन है, वो थिन लाइन मिट जाएगी अगर ये ऑफिस ऑफ प्रॉफिट का क्लॉज नहीं होगा। इस वजह से ये प्रोविज़न जो है संविधान में आर्टिकल 102 और 191 में डाला गया है।